बाहरी दिल्ली की मंगोलपुरी थाना पुलिस ने महज पाँच घंटे में लूट की वारदात को सुलझाते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने इनके कब्जे से बजाज प्लेटिना बाइक और कुछ नकदी भी बरामद की है। आरोपी मासूम लोगों के साथ ठगी की वारदात को अंजाम दिया करते थे। पुलिस ने इनकी गिरफ्तारी के बाद चार मामलों को सुलझाने का दावा किया है। दरअसल बाहरी दिल्ली के मंगोलपुरी थाना पुलिस को वेस्ट इंक्लेव से लूट की शिकायत मिली थी। सूचना के आधार पर मौके पर पहुंची पुलिस को शिकायतकर्ता ने बताया कि उसने एटीएम से पैसे निकाले और जैसे ही वो बाहर निकलकर थोड़ा आगे बढ़ा तभी बाइक पर सवार दो शख्स ने उनके साथ लूट की वारदात को अंजाम देकर फरार हो गए। मामले की गंभीरता को देखते हुए एसीपी वीरेंद्र कादयान के सुपरविजन में मंगोलपुरी एसएचओ के नेतृत्व में एसआई नवदीप, कांस्टेबल जयप्रकाश और कांस्टेबल अमित की एक टीम का गठन किया गया। टीम ने आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज को खंगाला और उसकी बारीकी से जांच की। सीसीटीवी के आधार पर गाड़ी की पहचान हुई जो एक महिला की निकली। जांच के दौरान टीम को पता चला कि आरोपी महिला का भाई है। पुलिस टीम ने लगातार छापेमारी कर वारदात के महज पाँच घंटे के अंदर दो आरोपियों को धर दबोचा। दोनों की पहचान अशमान अलियास बाबू अलियास अमन और सनी अलियास शीशपाल के रूप में हुई है।
रिसेंटली हमने पुलिस स्टेशन मंगोलपुरी में दो रॉबर अरेस्ट किए हैं जो कि एक स्पेशल एमओ की एमओ से रॉबरी करते थे। इनके साथ इनसे हमारे चार केस सॉल्व हुए हैं। ये दोनों क्या करते थे कि ये कोई भी अगर पैदल जा रहा है या एटीएम से पैसे लेके जा रहा है या जिसके पास पैसे हैं, उसको आगे इसकी स्कूटी लगाते थे, उसको रोकते थे और उसके बाद उससे थोड़ा झगड़ा करते थे, बोलते थे कि तू ठीक तरह नहीं नहीं चल सकता क्या, उसकी और उस उसको बातों में लगा के उसी टाइम उसके पैसे निकालते थे। ये इनका एमओ था। तो ये हमने इनको अरेस्ट किया विद इन फाइव आवर्स। जनता को भी सतर्क रहना चाहिए ऐसे लोगों से जो कि ऐसे एमओ करते हैं, जो ऐसे रोकते हैं और पैसे निकालने की कोशिश करते हैं। इसलिए हमेशा सावधान रहना चाहिए और ऐसे एमओ से बचना चाहिए।
पूछताछ के दौरान आरोपियों ने खुलासा किया कि ये लोग एटीएम से पैसे निकालने वाले लोगों को अपना निशाना बनाया करते थे। साथ ही आरोपियों ने खुलासा किया कि उन्होंने छोटी उम्र में ही पढ़ाई छोड़ दी और नशे की लत में लग गए और नशे की आदतों को पूरा करने के लिए आपराधिक गतिविधियों में लिप्त हो गए। पुलिस द्वारा मिली जानकारी के अनुसार अशमान पर पहले से आधा दर्जन मामला दर्ज है, जबकि सनी इससे पहले एक मामलों में शामिल रहा है। फिलहाल पुलिस ने उनकी गिरफ्तारी से चार मामलों को सुलझाने का दावा किया है। दिल्ली से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.